नमस्कार, गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके चैनल PharmacyPoint में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आज हम फार्मास्यूटिकल आज हम Pharmaceutical Chemistry के स्ट्रक्चर रिलेटेड क्वेश्चन देखने वाले हैं जो कि 2018 के अंदर पूछे गए थे। तो दोस्तों जो भी आपका मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन एग्जाम होने वाला है, इसके अंदर एक से दो क्वेश्चन आपका स्ट्रक्चर से रिलेटेड जरूर आएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले उससे पहले दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक कर दें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, जिससे आने वाली सभी अपडेट्स आपको तुरंत मिल सके। तो दोस्तों 2018 के अंदर जो स्ट्रक्चर पूछे गए थे उसमें आपका इंडोमेथासिन, एस्प्रिन, लिग्नोकेन, कैफीन और पायराजिनामाइड का स्ट्रक्चर पूछा गया था, जिसमें से आपको कोई चार स्ट्रक्चर ड्रॉ करके दिखाना था। तो च-, तो चलिए दोस्तों हम इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं और हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। तो दोस्तों जो हमारा पहला स्ट्रक्चर है वो हम बनाने वाले हैं लिग्नोकेन का। और दोस्तों ये जो आपका लिग्नोकेन था ये आपका लोकल, ये आपका लोकल एनेस्थेटिक्स होता है, आपको पता होगा। तो चलिए हम लिग्नोकेन का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेते हैं और इसको लीडोकेन या फिर जाइलोकेन भी कहते हैं। तो जो हम पहला करने वाले हैं वो हमारा है लिग्नोकेन। तो पहले हम लिग्नोकेन का स्ट्रक्चर ड्रॉ करने वाले हैं। तो आप लिग्नोकेन इसको अप-, अपने कॉपी में लिख लेंगे। तो चलिए इसको पहले हम इसको, इसको पहले हम डिलीट कर देते हैं, क्योंकि ड्रॉ करने के लिए आपके पास जगह होना चाहिए और केमिकल स्ट्रक्चर ड्रॉ करने में थोड़ा सा स्पेस लगता ही है। तो चलिए यहाँ से हम पेंसिल सेलेक्ट कर लेते हैं। तो दो, दोस्तों इसके लिए पहले आपको एक इस तरह का रिंग बना लेना है। ये आपका बेंजीन रिंग है और आप एक सर्कल इस तरह बना देंगे। उसके बाद आपको यहाँ दो मिथाइल ग्रुप अटैच करना है। तो हमने यहाँ पर मिथाइल ग्रुप अटैच कर दिया है सी एच थ्री। और इसके बाद दोस्तों आपको लगाना है एन एच, एन एच, ये हमारा एन एच हो चुका है। इसके बाद सी ओ सी एच टू ये आपका बन चुका है। तो आप इस तरह एक बेंजीन रिंग बना लेंगे और उस पर दो मिथाइल ग्रुप लगा देंगे, N H C O C H two हो गया है आपका। फिर आपको एक यहाँ पर नाइट्रोजन लगा देना है और इस नाइट्रोजन पे आपको दो, दो आपको यहाँ पर एथाइल ग्रुप लगा देना है सी टू एच फाइव। तो चलिए हम यहाँ पर दो एथाइल ग्रुप यानी कि सी टू एच फाइव लगा देते हैं। तो हमने यहाँ पर दो एथाइल ग्रुप लगा दिया है सी टू एच फाइव। तो दोस्तों ये आपका बन चुका है लिग्नोकेन का स्ट्रक्चर, ये आपका बन चुका है। तो चलिए दोस्तों इसके बाद हम दूसरी, इसके बाद हम अगला क्वेश्चन बनाते हैं। तो हमारा अगला क्वेश्चन क्या दिया है, तो इसके लिए हम इसको मिटा लेंगे। तो ये हमारा लिग्नोकेन बन चुका है, जिसको कि हम लीडोकेन या फिर जाइलोकेन भी कहते हैं। तो इसको हम यहाँ से डिलीट कर, डिलीट कर दे रहे हैं इसको हम। तो इसको हम यहाँ से डिलीट कर देंगे।
इसको हम जल्दी डिलीट करने के लिए इसको बड़े साइज़ का ले लेते हैं, तो ये हमारा जल्दी से डिलीट हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों जो हम स्ट्रक्चर बनाने वाले हैं वो है हमारा एस्प्रिन। एस्प्रिन और आपका पैरा एमाइनो सैलिसिलिक एसिड। इसके अलावा इसके अलावा दोस्तों आपका आइसोनियाजिड का जो स्ट्रक्चर है वो अक्सर पूछा जाता है, तो आपको ये सब स्ट्रक्चर बनाने आना चाहिए। तो चलिए दोस्तों, ये पेन का जो निब है इसे हम छोटा कर लेते हैं। तो इसके बाद दोस्तों हम बनाने वाले हैं एस्प्रिन का स्ट्रक्चर। हम एस्प्रिन बनाने वाले हैं, एस्प्रिन। तो चलिए हम एस्प्रिन को बना लेते हैं। इसके पहले हम इसको डिलीट कर देते हैं। तो अब हम एस्प्रिन बनाने वाले हैं। तो दोस्तों आपको पता होगा कि इसमें भी एक बेंजीन रिंग होता है, इसके साथ में आपको O C O C S three group लगाना होता है और एक आपको इसमें कार्बोक्सिलिक ग्रुप लगाना होता है। तो ये बार बार ऐसे ड्रॉ हो जा रहा है। हाँ, तो चलिए अब इसके बाद हम एस्प्रिन अब हम एस्प्रिन ड्रॉ करने वाले हैं। तो इसका स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का होता है। आप इस तरह बेंजीन रिंग बना लेंगे और इसमें O C O C S three O, ये बहुत बड़ा हो जा रहा है, इसको हमें मिटाना ही पड़ेगा, तो इसको पहले हम मिटा लेते हैं। हाँ, तो चलिए अभी इसके बाद हम एस्प्रिन ड्रॉ करने वाले हैं। तो ये हमारा इस तरह का आप एक रिंग ड्रॉ कर लेंगे और उसके बाद आप इसमें लगा देंगे O C O C S three और यहाँ पर आप एक कार्बोक्सिलिक ग्रुप लगा देंगे सी डबल ओ एच। तो दोस्तों ये आपका एस्प्रिन का स्ट्रक्चर बन चुका है। तो चलिए अब इसके बाद हम इसके बाद हम इंडोमेथासिन का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेते हैं। तो इसको मिटा देते हैं। तो इसके बाद हम इंडोमेथासिन का स्ट्रक्चर ड्रॉ करने वाले हैं। तो आप यहाँ पर इंडोमेथासिन लिख, आप यहाँ पर चाहें तो इसको लिख सकते हैं, इंडोमेथासिन हम यहाँ पर लिख लेंगे। तो हम यहाँ पर इंडोमेथासिन लिख लेते हैं पहले, उसके बाद हम स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे इंडोमेथासिन। तो आप इसको लिख लेंगे। तो हमने इंडोमेथासिन लिख दिया है। तो अब इसको हम डिलीट कर लेते हैं और उसके बाद हम इंडोमेथासिन इंडोमेथासिन का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेते हैं। तो हमने यहाँ से पेंसिल को सेलेक्ट कर लिया है। दोस्तों जो भी आपका इंडोमेथासिन होता है इसमें पहले आप इस तरह का बेंजीन रिंग ड्रॉ कर लेना है। तो आप इस तरह एक स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेंगे और आपको इस पर एक C S three O group लगा देना है। तो आप यहाँ पर C S three O group लगा देंगे, C S three O group आपके यहाँ पर अटैच हो जाएगा। इसके बाद आपको एक फाइव मेंबर रिंग बनाना होता है। तो इसमें हम five ring five member ring बना लेंगे और आप इसमें एक नाइट्रोजन लगा देंगे और नीचे आपका एक कार्बन लगाएंगे या इस पर आप डबल बॉन्ड ऑक्सीजन ड्रॉ करेंगे।
और फिर आप एक बेंजीन रिंग इस तरह बना देंगे, ये आपका बेंजीन रिंग बन जाएगा और यहाँ पर आप एक क्लोरीन को अटैच कर देंगे। दोस्तों यहाँ पर आपको C H two C double O H group लगाना होता है, तो हम यहाँ पर C H two C double O H group लगा देते हैं। तो ये आपका बन चुका है दोस्तों इंडोमेथासिन का ये स्ट्रक्चर आपका कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए इसके बाद हम एक और स्ट्रक्चर बना लेते हैं जो कि आपके एग्जाम में पूछा गया था। तो यहाँ से हम इसको डिलीट कर लेते हैं पूरा। तो आप लोग इसको साथ में बनाते भी रहें। तो ये हमने ब्लैक बोर्ड को क्लीन कर लिया है। इसके बाद दोस्तों हम बनाने वाले हैं कैफीन, जो कि एक जैंथीन डेरिवेटिव है। तो चलिए हम इसके बाद कैफीन का स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेते हैं। तो दोस्तों इसकी स्ट्रक्चर कुछ इस तरह होती है, आप इसमें ध्यान देंगे थोड़ा सा। आप इसकी अगर प्रैक्टिस करेंगे तो आपको सब आ जाएगा और आपको एग्जाम में ड्रॉ करके दिखाना नहीं है, आपसे केवल मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछा जाएगा और वहाँ पर आपको केवल आइडेंटिफाई करना होगा कि ये किसका स्ट्रक्चर है। तो ये स्ट्रक्चर कुछ इस तरह का होता है और इन सभी स्ट्रक्चर के मैं आपको फ़ोटो दे दूँगा और आप वहाँ से इसको देख सकते हैं। तो आप यहाँ पे एक सी एच थ्री ग्रुप लगा देंगे और आप इस पर ऑक्सीजन भी लगा देंगे ऊपर वाले में। उसके बाद नीचे दोस्तों आप इस नाइट्रोजन पर एक मिथाइल ग्रुप लगा देंगे, ये आपका मिथाइल ग्रुप लग गया है। और यहाँ पर आप डबल बॉन्ड ऑक्सीजन लगाएंगे और आप यहाँ पर भी एक मिथाइल ग्रुप लगा देंगे। तो दोस्तों ये आपका कैफीन का स्ट्रक्चर बन चुका है और आप इसको ठीक से बना लेंगे, मैं आपको इसका फ़ोटो प्रोवाइड करा दूंगा। तो चलिए दोस्तों इसके बाद हम पायराजीनामाइड, जो कि एक एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है, उसके स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो इसको पहले हम यहाँ से डिलीट कर देते हैं। तो हमने इसको डिलीट कर दिया है, तो हमने इसको यहाँ से डिलीट कर दिया है। तो चलिए इसके बाद हम पायराजीनामाइड का स्ट्रक्चर देख लेते हैं। तो दोस्तों इसमें आपको क्या करना है, इसमें भी आपका वही रिंग रहता है, आपको एक नाइट्रोजन यहाँ बना देना है। उसके बाद आपको कुछ इस तरह का एक सिक्स मेंबर रिंग इस तरह का बना देना है। ये आपका बन चुका है। और यहाँ पर आपको क्या करना है, इसमें आपको लिख देना है C O N H two, C O N H two. तो दोस्तों ये आपका पायराजीनामाइड बन चुका है, जो कि आपका एक एंटी ट्यूबरकुलर ड्रग है। तो दोस्तों इसके बाद हम 2017 का स्ट्रक्चर देख, अब इसके बाद जो वीडियो आएगी उसमें मैं आपको 2017 का स्ट्रक्चर बना के दिखाऊंगा कि जो उसमें केमिकल वाले, केमिकल स्ट्रक्चर वाले क्वेश्चन पूछे गए थे। तो दोस्तों आप इस वीडियो को लाइक करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और इसको अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और साथ में बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लें, जिससे आने वाले सभी अपडेट्स आपको दो, आपको तुरंत मिल सके। तो दोस्तों आप इसको लाइक करें, साथ में शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। तो दोस्तों जय हिंद, भारत माता की जय।